आइए बात कर लेते हैं next caller से जी नमस्कार सुफागत है आपका अच्छी नमस्कार नाम बताईए कहां से बात कर रहे हैं मेरा नाम रमेश नाम जो है जी रमेश जी हम जाहित कर रहा हूं ठीक है सवाल करें और एक है कि हमको सेटमबर 2012 मेरा दुरु घटना में मैं मेरा जांग का अधिक लिट गया था उसके बाद उसकी प्रजरी हुई और जब डॉक्टर ने चलने के लिए हमको इजाज़त दी तो उसके बाद मेरे कमर से लेके और नीचे पंजे तक उसमें दर्द रहता है और दो सो इंटो मीटर चलने पर फून रूप से कमर से लेके पंजे तक सुन्नपन हो जाता है और जब बैठके हैं बैठना ही पड़ता है जब बैठ गाते हैं तो थोड़ी दे पांजा किनेट के बाद में फिर उसके चला जाता है तो डाक्टर ने जो है वो सुन्नपन की दबाई भी हमारा इलाज किया है एलो पैसे अंगे जी सब्सक्राइब बैठन कुम डेली अपोलो और ये इंड सब्सक्राइब इलाज करा है और डॉक्तरों ने हमको चला ये भी कि आप जब तक चल रहा है वो चल बेरो सर्जरी करेंगे तो मैंने डाक्टर साथ के साहार के सारी जाए बता ही है तर ज़री के बाद किया मैं बाद करता हूं तो क्या इसके बाद आफ रखेजरी बेर आई शाल की अवेड रूब अपना तो बोले आपको कुछ भी नहीं कहा जाए अच्छा है तो मैंने क्राए ये तो नहीं बात दमी मैंने जो है उन्से उस राश्ते पर जामी चोड़ दिया ठीक और उसके साथ अब आपक वजह मेरा आपके दिया चल रहा है अचा क्या ले रहे हैं और कितना फाएदा है अधा जो बहुत काफी आव्च से जो है आप को मैं तो पिर और जा हुआ है और इस समय भी वह बैट रहे हैं गोल्न जो है अमने मूट कर दिया है और साथ मैं आप अथ्ची रहे तो ये मैं जो इसके लिए आपने जो नुस्ता बताते हैं, औरंजांग सीरी, अस्वगंदा, अरव, हलुपी और कलोनी, ये मिलाके जो है, इसका च्मूर बनाया, और करीफ दोपी मिनें हमने इसको खाया, अजी, और मैं सिकाच किजीग नहीं कर रहा हूं, मैं अपनी सिकाच कर रहा हू है, और इसके जो दवा, जो हमको प्राब्लम जो हो रही है, हमारा जो प्रेट का निजाम है, वो ही तो है ठीक नहीं रहा है, तो हमने आपका जो रुष्खा है, ये जो जेते हैं आप अपना तॉंक तॉंक और अजवानों सालर नहां, जार्टीयों कर मिला हूँआ है, शीक प्रेट का अपना जार्ट विभी, ये दी दे रहा हूँ, तो अब अभी, अभी जो है, इसमें जो हमारे डर्टर कौन है, ये स्टल्प नंबर सर जो आपका, जो आपका दिस्प्ले हो रहा है, इसके हमारा खरीर तीन अप्ते पे, पहले बात निज रही देंगे, तो इन्ह यह पेट के लिए और मनाने के बाद में 15 तरीव अभी हुए हैं तो क्योंकि हम बढ़े हिस्टी सीचर हैं इस माम लेने क्रोनिक हैं तो बाराते लेके अभी तक 20 हो गया है और पता नहीं कहां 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 कि दवाईये खाईये तो दवाईये तो हमने अंग्रेजी वाली तो 100% अच्छा हमें आप एक बात बताईये आपको कुछ फाइदा हुआ या नहीं हुआ यह है कि अंग्रेजी दवाईये जो खा रहा है तो बन हो चुकी है ठीक है और जो लुखावी आपका ले रहे थे उसके लिए हमको आराम पड़ता था लेकिए है कि हमको कोई नुक्तान न आदबी हैं और मेरी छोटी सी बास सुन लीजे यह जो आप नुस्खे ले रहे हैं इन में आप यह जो पीट का नुस्खा है आपके इसमें नमक कलोंजी मिला लीजे सौगिराम पीट के नुस्खे में नमक कलोंजी एस्टेक होता है यह कलोंजी का या हम इसे रसायन भी कहत हैं यह हम आसान जबान में नमक कलोंजी तो यह फॉरन काम करने लगेगा आपका तेजी से आपको तेज दवा की ज़रूरत है आपको हलकी दवा नहीं चलेगी आपकी अमर भी ऐसी है और फिर आप मजबूत आदमी है आपको पोटेंसी बहुत जादा चाहिए तो इसमें तो ग्राम आप काला गॉंद मिला लिजे इसे गॉंद सिया कहते हैं लेकिन लेना असली है इसमें मिला कर आप शुरू करें आपको जो फायदा भी हुआ या ने हुआ उससे पचास गुना तेजी से फायदा होगा और यह जो पेट का नुस्वा है इसको आपको आदे से एक चम उससे गॉंसिया मिलाना है तो इसमें आपको एक एक ग्राम खाना है तीनों टाइम तीनों टाइम खने के बाद बगएर चैर्भी के दूस्स से पानी से या जूस से जिसे आपके अपर हालाते ले सकते थे मैं माज़रत मिजम चाहता हूँ कि मैंने साक्री कि बात कर थे का है वो भी आप ले सकते हैं वो भी दिन में दो बार तो उससे आपको बहुत देजnun के फायदा हो सकता हैола है गाज़ेबाद मैं परसो बात करी जी तो वे लास्ट था तो जल्दी खत्म हो गया मैं फीड़िपक भी देना चाहता था दो पॉइंट को एक्लारिफाई करना चाहता था वो अडिम पाये तो उसमें पहले तो उसमें पहले तो मैंने बहुत जाती की कि जो मुझे फाइदा वा वो मैं नहीं तो तर से मैं आपके कुंटेक्ट में तीन-चार साल से जो है तो यह मेरे एक नैच्रोल पेहन होई थी तो यह मैंने पांसो ग्राम का जो नुस्का बनाता उसके होते होते वह ठीक हो गया था और प्लस जो था मेरी एक पचास साल पहले वेट लिफ्टिंग करते वे गोड़ पचास साल से पेहन हो थी बलके वो भी 70-80% उसको भी आराम आ गया जबकि मैंने सोचा था कि शायद एक्सीडेंटल शायद इससे ना ठीक लेकि उस पे भी उस ने काम किया जी बहुत अच्छा ठीक है अच्छा दीए आपकी बात पूरी हो गई आप से पहले आप सुन रहे हो एक साप का फोन आया वो भी 72 एर्स के थे आपकी तरह आप 71 के हैं अच्छा दीए मेरा काम जो है वो सिर्फ इतना है कि आपको इमानदारी से कोई मश्वरा दे देना अब आपका और भगवान का मामला रह जाता है अगर मैंने अपना काम इमानदारी से कर दिया अब आप हमेशा याद रखिए मैं बहुत दवा बेचने की कोशिश नहीं करता सिर्फ घरे नुष्के देने कोशिश करता है आपको फाइदा हुआ तो बहुत शुक्रिया उपर वाले का करिए और हो सके तो मेरे लिए भी दवा करिए अगर फाइदा नहीं हो तो मैं जिम्मेदार न क्योंकि ये दवाएं उपर वाले के हुक्म से काम करती हैं जैसे उनको फाइदा नहीं हुआ या कम हुआ आपको पूरा फाइदा हो गया जिन लोगों को नुष्के से फाइदा नहो तो उन्हें अपने रब को मनाना चाहिए अपने भगवान को मनाना चाहिए उस से मदद म हो तो गौंस्याह मिला ले तो ये उससे पचास गुना तेजी से काम करता है लेकिन क्वांटिटी वही एक गिराम दिन में दो या तीन बार ले सकते हैं बहुत शुक्रिया अच्छे लोगों के आज कॉल आ रहे हैं और मुझे पिछले प्रगाम में शिकायती सब पचास साल के आ रहे हैं अब साथ 70-72 से शुरू है यह लोग तजर्वेकार होते हैं अच्छी बात करते हैं मुझे बहुत अच्छा लगता है कि मेरी भी अगर अच्छे लोगों से बात हो इसे के साथ नेक्स्ट कॉलर से बात कर लेते हैं हमारे साथ बीना जुणी है स्वागत है आपका हालो हां जी कहां से बात कर रही है मन एक्ष्य बात कर रही है चलिए सबाल करीए अपना जी नमस्कार अदर्व अदर्व मेरे तो मेरे वह गुटनों में दर्द है नगरिए रात को अर्थ करंट पलता है और मुझे पेट इसा पर दिखता है और मेरे रात को नीन प्याति नीन की बज़े से बहुत परेशानूद मेरी व्यार रात के बहुत कम हो दिए और कुछ बताना चाहती है एज चाहें तो बता दीजिए हम अपनी एज मेरी पतामन साले है ठीक अचा देखिए घुट्रों का दर्द किसी को हो या कहीं भी दर्द हो चाहें दर्द हो चाहें कहीं भी दर्द हो तो वो कहां सोने देता है जो इसके लिए इलाज भी जरूर किया होगा आपने और अभी आप जिसे टेलिविजन देख रहे थे तो इसमें मैं नस्खेजाद बताता हूँ उससे ज़्यादतर लोगों को फाइदा हो जाता है जो सायम वाले होते हैं और गौन सिया अगर आप आदा आदा गिराम खाएं रोजाना काला गौन आता है एक असली देना नकली बहुत मिलता है तो यह सो दो सो गिराम खरीदने पर अगर आप खतम करने इसे तो यह अपने खतम होने से पहले बीमारी को खतम करने में काफी है और जिनके पेट में प्राबलम है वो ले सकते हैं देखिए नमक कलोंजी आता है एक नमक कलोंजी तो नमक कलोंजी लेने यह एस्टेक होता है यह एस्टेक होता है कलोंजी का रसायन भी कह सकते हैं इसे ये अधा गिराम पानी मिला कर पी लिया करें एक बार या दो बार दिन में आपका पेट भी और नीन भी खुब अच्छी आया करेगी ऐसा मेरा तजर्बा है अगले कॉलर हैं पंजाब से अलके शिमला हमारे साथ स्वागत है आपका जी आदाव अदाव सर मैंने अपनी बेटी के लिए पूछना था उनके सिर पे बहुत रूसी है जैंडरफ है चीक है बहुत खाज करती रहती है बहुत तकलीफ है उसको कितनी उमर होगी बच्ची की बाईस साल की उमर है जीकि बड़ा आसान नस्खा है एक जो घर में हमारे महिलाएं दूद की बालाई जमा करके ना और घी निकाल लेते हैं यह वाला घी लीजे और रात में उसके लगा ले अपने खूब मालिश कर ले सर में और कुछ बांध भी ले पॉलिपेक वगरे ताके तकिया बिस्तर खराब ना हो और सुबह को वाश कर दिया करें ऐसा एक करिए कि अखिम साथ से बात चलनी भी जी वर्मा साथ मैं आपकी बात सुन रहा हूं बताए क्या आपका फर्मान है जी मैं यह जाता था था कि यह कलोजी नमर के बदिल्वत कुछ दूसरी सीज हो तो फिर आपको सिर्कों में आना पड़ेगा तो आप जैतून का सिर्का ले सकते हैं जैतून का सिर्का अगर दो तीन चमच एक बार लिया जाए दिन में या दो बार पानी मिला के तो बहुत फाइदा करता है तो उम्हीद करेंगे कि आपको आपके सवालों का जवाब संतोज जनक मिल गया होगा लेकिन दृष स्नेया लख के लिए न सल्डयादा है अगर आप लोगों बात करें दृष को अतिया हर्ब्स की तो अतिया हर्ब्स एक ब्रांडडिक कंपनी है 500 से भी हिंदुसान में इसकी प्रेंचाइजी है जिसकी प्रमूटर पाउंडर है हकीम सिलिमान खान सहाब जो सीधा आप सभी के साथ जुड़े हुए हैं आपको कोई भी रोग क्यों ना हो गया हो दर्श को बार बार इस कारेक्टरम में यही आप लोगों को कहा जाता है कि ऑपरेश चार से पांच महिने यानि कि जो लोग सयम रख सकते हैं जो लोग इंतजार कर सकते हैं जहां उन्होंने इतने सालों साल एक ट्रीट्मेंट में मतलब अपना पूरा आधे से जादा वक्त गवा दिया है वो लोग अप युनानी की तरफ चल ये दर्श को देखिए युनानी कि भी अगर आप लोग अपनाना नहीं चाहते हैं या फिर आप चाहते हैं कि नुस्के अपना लेते हैं उनसे हमें फायदा हो सकता है तो यकीन मानिए जरूर आप लोगों को फायदा होगा लेकिन आपके लिए नुस्का कौन सा बहतर है ये तो आप ही लोग जान सकते हैं तो अगर आप रोख संबंधी प्रश्न करना चाहते हैं हकीम सहाब से लाइव बार करना चाहते हैं तो तुरंट इन नमबर्स पे कॉल कीजिए जो आपके सामने लगतार दिखाये जा रही है